नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप स्वस्थ होंगे। प्यारे दोस्तों, हमारे शरीर का हर एक अंग बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने शरीर का पूर्ण रूप से ख्याल रखते होंगे। दोस्तों, शरीर के अंग में कान एक ऐसा अंग है जिसके बिना हम अधूरे हैं, क्योंकि जब हम सामने वाले के ज़ुबान से निकले हुए शब्दों को सुन नहीं पाएँगे, समझ नहीं पाएँगे, तो हमारी दुनिया ही बेरंग हो जाती है। इसलिए जब हमारे कान में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत होती है तो हम बेचैन हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, कान में किसी भी प्रकार से आपको कोई परेशानी हो तो मेरा यही सुझाव है आपसे सबसे पहले कि आप अपने डॉक्टर से सलाह करें। आप अपने डॉक्टर से सलाह करेंगे, वो अच्छी तरीके से उसकी जांच करके आपको कोई ना कोई उपाय ज़रूर बताएंगे। वैसे कई लोग ऐसे होते हैं कि डॉक्टर के पास जाने में असमर्थ होते हैं, तो वो हमारे बड़े बुज़ुर्गों द्वारा कोई सलाह ले सकते हैं। जैसे कि हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने बताया है कि कान में जब तक हमारा मैल हमें परेशान नहीं कर रहा है तो हमें किसी भी प्रकार का कोई भी तीली वगैरह अपने कान में नहीं देनी चाहिए, ना उनको निकालने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि थोड़ी बहुत भी असावधानी हमारे कान के पर्दे को फाड़ देती है और जिससे हमें परेशानी होती है। कई लोग क्या करते हैं कि कान में दर्द हो रहा है, उन्होंने तिल्ली दी, उनका कान का पर्दा फट गया और वो क्या करते हैं कि तेल या कुछ ऐसी चीज़ें जो यूज़ नहीं करनी चाहिए वो यूज कर लेते हैं। उनसे क्या होता है कि उनको फ़ायदा होने की जगह नुकसान हो जाता है। हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने बताया है कि हमें प्याज का रस निवाया करके अपने कान में डालना चाहिए। इसको डालने के बाद आप हल्की सी कॉटन को लेकर अपने कान में लगा लें। कम से कम 10-15 मिनट तक जिस कान में आपको तकलीफ़ हो रही है उस कान में आपको कॉटन लगाना है और 10-15 मिनट के बाद आप उस कॉटन को हटा दें। इससे कान का जो मैल है वो फूल जाएगा और वो अपने आप निकलने का प्रयास करेगा। इसके बाद आप एक उपाय और भी कर सकते हैं कि आप गर्म पानी करें, सुहाता हुआ, जो आपके शरीर को सुहा रहा है, और उसमें नमक डाल लें हल्का सा और हल्का सा बेकिंग सोडा डाल लें। मात्रा थोड़ी कम डालें क्योंकि कान का मामला है। और इस पानी को ड्रॉपर की सहायता से या फिर कॉटन की सहायता से अपने कान में डालें और उस कान में आप कॉटन को थोड़ी देर रहने दें और उस कान में जब तक आप कॉटन रखते हैं तब तक आपको हल्का सुनपना, भारीपना सा लगेगा, क्योंकि वो मैल आपको जो निकालना है वो फूल रहा होता है। इसके बाद आप कॉटन को निकाल दें और कान को उल्टी साइड कर लें जिससे कि वो पानी निकल जाए। जब वो पानी निकलेगा तो आपका मैल भी बाहर आ जाएगा। प्यारे दोस्तों, इसके साथ में आप एक उपाय और भी कर सकते हैं। नीम और तुलसी का रस, यानी कि नीम की पत्तियाँ और तुलसी की पत्ती को आप पीस कर कपड़ा छान कर लें। उसमें कोई तत्व नहीं रहना चाहिए। उसको कपड़ा छान करके आप कॉटन की सहायता से उसको कान में डालें। इससे भी आपके मैल को आसानी होगी बाहर निकलने में। आपसे यही उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत ही सावधानी पूर्वक ये सब चीज़ें करें। अगर आप बच्चे लोग हैं तो ये चीज़ें अपने आप से ना करें, आप अपने बड़ों की सहायता से करें। आपसे उम्मीद यही है कि आप बातों को सुने नहीं, आप अपने डॉक्टर से ज़रूर से ज़रूर विचार विमर्श करके ही इन उपायों को अपनाएँ ताकि भविष्य में आपको कोई दिक्कत ना हो। प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल पर आकर मेरे वीडियो को देखकर आपने मुझे जो इज्जत बख्शी है उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद और उम्मीद करती हूँ कि आप अपना प्यार ऐसे ही हम पर बनाए रखेंगे। धन्यवाद। जय भारती।